तो दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel unite publication guide में और मैं हूं आपका दोस्त यज्ञ शर्मा और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियो जिसमें हम लोग बात करेंगे cite score किसी भी जर्नल का होता क्या है, किस तरीके से वर्क करता है, किस तरीके से हम लोग cite score को कैलकुलेट कर सकते हैं किसी भी जर्नल का, और cite score की जब इंक्रीज होता है या डाउन होता है तो उससे क्या फर्क पड़ता है जर्नल की क्वालिटी या इंपैक्ट को लेके। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं, पर आगे बढ़ने से पहले हम लोग जान लेते हैं डियर दोस्तों कि cite score methodology और cite score होता क्या है। तो ये cite score एक तरीके का आपका एक नंबर होता है जो कि किसी जर्नल को ये मिलता है। और ये नंबर कैसे आता है दोस्तों, ये नंबर हम लोग ऐसे निकाल सकते हैं कि लास्ट थ्री इयर्स में, लास्ट थ्री इयर्स में नंबर ऑफ आर्टिकल्स जितने आए हैं किसी पर्टिकुलर जर्नल को और उन आर्टिकल पे जो नंबर ऑफ साइटेशन आए हैं रेफरेंस के ऊपर, उसको हम नंबर ऑफ साइटेशन को डिवाइड कर देते हैं। जो लास्ट थ्री ईयर के, आ, मान के चलिए कि जो साइटेशन आए हैं उनको लास्ट थ्री ईयर में जो उस जर्नल के पास जितने आर्टिकल आए हैं पब्लिश्ड आर्टिकल उनसे डिवाइड कर देते हैं। इससे हमारा cite score किसी भी जर्नल का निकल के आ जाता है। तो दोस्तों क्या है cite score? Cite score is the matrix used to measure the average number of citation received by the article published in a journal, right? तो cite score इसको बोलते हैं दोस्तों। अब जानते हैं cite score को कैलकुलेट करने वाला कौन होता है। डियर दोस्तों, मेरे cite score को जो कैलकुलेट किया जाता है वो Scopus डायनामिक डेटाबेस के जरिए किया जाता है। इन्होंने एक आपका टूल बना रखा है जो कि इसको हम बोलते हैं cite score मेजरमेंट और कह सकते हैं कि cite score calculate calculation, right. तो वो क्या करता है कि आपका ऑटोमेटिकली ये क्या करता है कि हर एक एक ईयर का, हर साल का जो cite score है किसी भी जर्नल का वो ऑटोमेटिक आपका कैलकुलेट हो जाता है, जिससे cite score के बाद से क्या होता है कि किसी भी जर्नल के इंपैक्ट फैक्टर के बारे में हम जान सकते हैं कि लास्ट ईयर उसका इंपैक्ट फैक्टर कितना था, 2023 में कितना है, या आने वाले 2024 में किसी जर्नल का इंपैक्ट फैक्टर किससे या कितना होगा, राइट। तो दोस्तों ये कैलकुलेट जो करता है वो आपका Scopus डेटाबेस करता है, जो कि एक large of scientific literaturely scholarly database है, जिसमें कि uh, जो ये क्या प्रोवाइड कराता है, ये आपका किसी भी जर्नल के इंपैक्ट को बारे में या किसी scientific community उसकी कितनी स्ट्रांग है किसी जर्नल की, उसके बारे में इस cite score से हम पता लगा सकते हैं कि जर्नल क्वालिटी वाइज कितना अच्छा है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में, देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है। यस, cite score calculation, किस तरीके से cite score को दोस्तों कैलकुलेट किया जाता है, राइट। तो साइट, cite score जो मैंने आपको बताया कि Scopus डायनामिक डेटाबेस इसको कैलकुलेट करता है, जो कि लार्ज ऑफ डेटाबेस है, scientific डेटाबेस है स्कॉलरली लिटरेचर का। और साइट जो कैलकुलेशन होता है वो होता है आपका नंबर ऑफ साइटेशन जो रिसीव हुए हैं किसी आर्टिकल को लेके, राइट, किसी आर्टिकल के ऊपर जो कि पब्लिश है पर्टिकुलर जर्नल में, और over a three years of period, यानी तीन साल में जितने आर्टिकल्स आए हैं उनके ऊपर कितने साइटेशन उस जर्नल को पर्टिकुलर को मिले हैं, उसके बेस पे किसी भी जर्नल का cite score पता कर सकते हैं, राइट। तो cite score is expressed as a ratio of the total number of citation to the number of article published in a journal, right. ये मैं आपको बता चुका हूं, राइट। चलिए बात करते हैं साइट, cite score किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। तो देखिए cite score में क्या है, आप देख रहे हैं कि cite score in the past three years, यानी जो साइटेशन जो रिसीव हुआ है पास्ट थ्री इयर्स की बात करूं मैं, जो निकल चुके हैं, जो लास्ट थ्री इयर्स हैं उनमें कितने साइटेशन किसी एक जर्नल को मिले हैं उसको डिवाइड कर दिया जाता है कितने नंबर ऑफ आर्टिकल्स उस जर्नल के पास लास्ट थ्री ईयर में आए हैं। उससे क्या होगा कि आपका एक cite score निकल के आ जाएगा। यहाँ आप एक एग्जांपल देख सकते हैं दोस्तों। Here is an example of calculation for the hypothetical journal. ये हाइपोथेटिक एक तरीके का फॉर्मूला है। In past three years the journal has published, मान के चलिए किसी जर्नल ने यदि अपने लास्ट थ्री इयर्स में लास्ट उन्होंने अपने हंड्रेड आर्टिकल यदि पब्लिश किए हैं और उन हंड्रेड हंड्रेड आर्टिकल्स के ऊपर उसको टोटल 500 साइटेशन रिसीव हुए हैं, तो cite score को हम इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं कि 500 साइटेशन उसको मिले और उस साइटेशन के बेस पे जो आर्टिकल जितने आए हैं उस 100 आर्टिकल आए उसको डिवाइड करके आप देख सकते हैं कि 5 किसी भी जर्नल का cite score आ गया। मान के चलिए कि मैं बात करता हूं कि उसने यदि नंबर ऑफ आर्टिकल 100 आपका आर्टिकल उसने पब्लिश किया है लास्ट थ्री इयर्स में किसी भी जर्नल ने, और उसके पास जो 1000 जो आर्टिकल्स है उनके ऊपर उनके पास 1000 साइटेशन उसको रिसीव हुए हैं पर्टिकुलर जर्नल को उस पर्टिकुलर आर्टिकल के ऊपर, तो आप देख सकते हैं कि आप 500 की जगह आप hundred, one thousand cite, one thousand citation divided by two hundred articles, right. यहाँ से आपको 10 इसका cite score किसी भी जर्नल का मिल जाता है दोस्तों। बात करते हैं या cite score methodology, ये जर्नल का जो Scopus डेटाबेस है वो आ, क्या करता है कि एक तरीके का उसने यहाँ पे कैलकुलेशन बना रखा है। मैंने आपको बता रखा है कि फोर ईयर पब्लिकेशन विंडो बना रखी है उसने, कि वो क्या, क्या करता है कि ऑटोमेटिकली वन ईयर तक का जो आपका ट्रैकर रहता है, cite score ट्रैकर जो रहता है, वो अपना यूज मेथोडोलॉजी यूज करके उसको किसी पर्टिकुलर जर्नल का जो cite score है वो हर साल बताता है, उसको रहता है, राइट। तो cite score twenty twenty one count the citation receive in the eighteen to twenty twenty one to the article reviews, conference paper, book chapters and the data paper published in eighteen, 2018 to 2021, right, and divided this by the number of publication published in the same year, right. तो वो सेम चीज है जो मैंने आपको बताया। तो यहाँ पे दोस्तों आप एनुअली उसका जान सकते हैं, कैलकुलेट एनुअली करता है ये twelve times per year, right. हर साल में बारह बार ये cite score ट्रैकर वर्क करता है, मंथली ये वर्क करता है और किसी भी पर्टिकुलर जर्नल का cite score यहाँ से पता चल जाता है, राइट। क्या इंपॉर्टेंस होता है cite score का वो आप जान लेते हैं। देखिए cite score से हम एक किसी भी जर्नल का cite score यदि हम जान रहे हैं और पहचान रहे हैं और किसी का पता चल रहा है हमें cite score journal का, तो उससे हमें पता चलता है कि उस पर्टिकुलर जर्नल का रिसर्च इंपैक्ट या उसका जर्नल का क्वालिटी कितना अच्छा है, राइट। तो cite score से हम किसी भी पर्टिकुलर जर्नल का क्वालिटी हम लोग मेजर कर सकते हैं कि वो भाई किस टाइप का जर्नल होगा, हमको ये पता लग सकता है कि वो Q1 कैटेगरी में जर्नल है या Q2 कैटेगरी का जर्नल है या Q3 कैटेगरी में जर्नल आएगा या Q4 कैटेगरी में वो जर्नल को जाना चाहिए, राइट। जर्नल का क्वालिटी यहाँ से हमें cite score से बड़ा इजीली पता चल जाता है, राइट। इससे नंबर ऑफ यदि cite score इंक्रीज होगा किसी भी जर्नल का तो उसको मान के चलिए कि जो आपका आ, कोई ऑथर है जिसमें आर्टिकल पब्लिश हुए हैं उसके जर्नल में, तो उनको आगे फंडिंग की किसी गवर्नमेंट फंडिंग एजेंसी से उनको प्रोजेक्ट के लिए फंड भी इजीली अवेलेबल हो जाता है, क्योंकि उसके लिए नंबर ऑफ आर्टिकल्स जितने मिले हैं उस पर नंबर ऑफ साइटेशन काफी आ रहे हैं। तो इस वजह से जर्नल का क्वालिटी वहां से पता चल जाता है, ऑथर का क्वालिटी पता चल जाता है, पेपर का क्वालिटी भी cite score से आप पता कर सकते हैं दोस्तों, राइट। तो ये मैंने बताया आपको फंडिंग एंड ग्रांट एप्लीकेशंस भी यहाँ पे बड़ी आपको अच्छी से मिल जाती हैं। यदि किसी जर्नल का cite score बड़ा अच्छा है तो उसका उसके बेस पे क्या होता है कि रिसर्चर को एक सिक्योर फंडिंग मिल जाती है उसके प्रोजेक्ट के लिए, right. It it demonstrate the impact of relevance of the research published in a particular journal, right. तो यहाँ से यदि आपको एक तरीके से आपको फंडिंग मिल जाती है प्रोजेक्ट के लिए जो ऑथर अच्छे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि जर्नल का cite score यदि अच्छा है तो उसके पास नंबर ऑफ साइटेशन काफी अच्छे आ रहे होंगे और उसके नंबर ऑफ आर्टिकल यदि पब्लिश अच्छे है तभी नंबर ऑफ साइटेशन अच्छे आ रहे हैं दोस्तों। तो इस वजह से आपका फंडिंग में उसको हेल्प मिल जाती है। Decision in making making for library, right. यदि किसी आर्टिकल किसी जर्नल का बहुत अच्छा जर्नल है, उसमें आर्टिकल पब्लिश और आर्टिकल के ऊपर अच्छे अच्छे साइटेशन आ रहे हैं, तो उससे एक एप्लीकेशन और मिल सकता है, एक इंपॉर्टेंस और बढ़ सकता है कि वो उस आर्टिकल के पेपर्स को, राइट, या फिर उनकी जो बुक है वहां पर या उनका जो कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग है वो एज एन आपका लिटरेचर यूज हो सकता है किसी लाइब्रेरी में। तो यहाँ पे नंबर ऑफ मल्टीपल्स यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंस एप्लीकेशन इस cite score की होती है दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज बेल आइकन को बीट कर दीजिए, जिससे कि आने वाली सारी वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स लॉट एंड।